हेलो दोस्तों, ग्लोबल ऑनलाइन क्लासेस पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे gujarat university. जैसे कि आपको सभी को पता है, gujarat university ये सबसे ओल्ड यूनिवर्सिटी है गुजरात में और बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटी है। यहाँ पर पीएचडी के लिए आवेदन पत्र मांगे गए हैं। इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे। और यहाँ पर जो है आवेदन सभी के लिए है, यानी अगर आप नेट सेट नहीं भी है तब भी आप यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हो। और सीट भी बहुत सारी सीट है, 930 से ज़्यादा सीट अवेलेबल है। 83 सब्जेक्ट से यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हो। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे, जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, आपका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा और इम्पोर्टेंट डेट्स क्या है और कहाँ से आपको अप्लाई करना है, ये सब कुछ चीज़ें इस वीडियो में हम देखेंगे। तो देखिए, ये है ऑफिशियल वेबसाइट, ये ऑफिशियल वेबसाइट है और ये जो पीएचडी का पेज है, ये पीएचडी का पेज है। यहाँ पर 2024 के लिए आवेदन पत्र मांगे गए हैं। जैसे देख रहे हैं आप, eligibility and vacant data for PhD 2024-25 के लिए। इसका हम ब्राउचर देख लेंगे। देखिए यहाँ पर गुजराती में भी दिया है, बट हम इंग्लिश में इसकी जानकारी लेंगे। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे इसका इंग्लिश भी आ जाएगा। यहाँ पर एप्लीकेशन जो है ये इन, ये वेबसाइट है यूनिवर्सिटी का, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, 10 अक्टूबर से स्टार्ट हुए, 25, 25 अक्टूबर तक इसके आप एप्लीकेशन कर सकते हो। ऑनलाइन सबमिशन है और नो न्यू रजिस्ट्रेशन, यानी रजिस्ट्रेशन नहीं होगा 25 अक्टूबर के बाद। आप 27 तक जो है पेमेंट कर सकते हो इसका। और यहाँ पर जो है फिज़िकल सबमिशन, यानी आपको <clears throat> यहाँ पर हार्ड कॉपी भी सबमिट करना है। तो आप 14 से तो 13 नवंबर तक आप जो है यहाँ पर एप्लीकेशन हार्ड कॉपी सबमिट कर सकते हो। और ये जो डेट दिया है उन्होंने 14 और 13 नवंबर, ये हॉलीडे है। यहाँ पर आप ये ऑफिस टाइम में मत जाइए, in working days at office hours only. Sorry, 14 से 13 नवंबर के बीच में आपको ये सबमिट करना है हार्ड कॉपी, सॉरी। उसके बाद यहाँ पर जो है eligibility candidate entrance test exemption for from the entrance test tentative, ये 19 नवंबर है। उसके बाद रिपोर्ट कंसर्न डिपार्टमेंट, अगर आपको कुछ क्वेरी रहा तो आप 19 नवंबर से तो 21 नवंबर तक यहाँ पर जो है ग्यारह ग्यारह से 2 और 3 से 5 तक आप उनसे वहाँ पर जाकर यानी क्वेरी कर ये कर सकते हो, मेल वगैरह फ़ोन कर सकते हो उनको। और उसके बाद एलिजिबल कैंडिडेट, यानी ये पूरा सबमिशन होने के बाद आपका कौन एलिजिबिलिटी रखता है यहाँ पर पीएचडी के लिए, एडमिशन एंट्रेंस टेस्ट के लिए, वो यहाँ पर जो है आपका नाम आ जाएगा। एक वो एक यानी पूरा रिपोर्ट डाटा अपलोड करेंगे यूनिवर्सिटी वेबसाइट पर। तो वहाँ पर आप देख सकते हो एडमिट कार्ड इसका 28 नवंबर को आएगा और 30 नवंबर को इसका टेस्ट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपका जो है एडमिशन का इंटरव्यू का प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो ये है इसका पूरा इम्पोर्टेंट डेट्स। और उसके बाद देखेंगे हम इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए हैं। अगर आपको यहाँ पर पीएचडी में एडमिशन लेना है तो आपको एंट्रेंस टेस्ट यहाँ पर देना होगा। यहाँ पर एग्ज़ाम में जा जाते समय यहाँ पर आपको आइडेंटिटी प्रूफ यानी आधार कार्ड, वोटिंग आईडी आप लेकर जाना लेकर जाना चाहिए। और यहाँ पर जो है एग्ज़ाम के टाइम को ये आपको हॉल टिकट के साथ ये लगेगा जब ये आपको यहाँ पर एंट्री मिलेगा। उसके बाद एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, पूरे सौ क्वेश्चन रहेंगे, एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे। फर्स्ट से फिफ्टी तक, एक से पचास तक आपको research methodology, general analytic, mental ability and reasoning and English communication, इस पर आपको जो है पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और फिफ्टी वन से हंड्रेड, इक्यावन से सौ तक जो है आपका जो सब्जेक्ट है, जैसे कि मेरा कॉमर्स है तो मुझको कॉमर्स के पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, एक मार्क के लिए एक क्वेश्चन है। और ओ ओ एम आर यानी आंसर शीट रहेगा आपका, पेन पेपर यहाँ पर एग्ज़ाम रहेगा आपका, पेन पेपर होगा, ऑनलाइन नहीं है यहाँ पर आपका। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको ओ एम आर शीट वगैरह जमा करना है और आपका क्वेश्चन पेपर भी यहाँ पर जमा करना है, आपको ले जाने की वो परमिशन नहीं है। तो इस तरह से आपको 50 क्वेश्चन रिसर्च मेथोडोलॉजी से पूछे जाएंगे Gujarat University के लिए। हमारे पास टोटल रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए पूरा कोर्स अवेलेबल है। इसमें आपको full syllabus, notes, video lectures video lectures मिलेंगे। हर टॉपिक आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर कवर कर रखा है। उसके बाद आपको टेस्ट सीरीज़ मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे डिस्क्रिप्टिव, 2000 प्लस एमसीक्यूज आपको दिए जाएंगे। ये कोर्स जो है ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है और इसका जो फीस है एट डबल नाइन फीस है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए और कोर्स को ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर से आपको 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछे जाएंगे। तो इसका अच्छे से स्टडी आपने अगर किया और 50 परसेंट ही आपको यहाँ पर जो है लाना है, यानी 25 मार्क आपने रिसर्च में ला लिए तो आपका ये पेपर फर्स्ट निकल जाएगा। देन सेकेंड पेपर में आपको 55 लाना होंगे। तो इसके लिए भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। जितने भी आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिख रहे हैं उतने सब्जेक्ट्स के यहाँ पर आपको नोट्स एंड एमसीक्यूज मिल जाएंगे। ये इसका इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए और कोर्स को अभी ज्वाइन कीजिए जो भी यहाँ पर पीएचडी करना चाहता है। उसके बाद देखेंगे हम वैकेंट सीट वैकेंट सीट यानी किन सब्जेक्ट से कितने सीट अवेलेबल है। उसके बाद हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी यहाँ पर उन्होंने दिया है। तो देखिए एकेडमिक ईयर 2024-25 के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सब्जेक्ट में कितने सीट अवेलेबल है वो यहाँ पर दिया है। जैसे कि यहाँ पर साइंस फैकल्टी में डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस और सब्जेक्ट यहाँ पर देखिए computer science, artificial intelligent and machine learning, ये पीएचडी का सब्जेक्ट रहेगा, इसमें आपको जो है पीएचडी करना होगा। उसके बाद क्वालिफाई क्या होना चाहिए, क्वालिफाइंग क्राइटेरिया एमसीए होना चाहिए, एमएससी, एमटेक रहा तब आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और ये सब्जेक्ट है, इन सब्जेक्ट में आप यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन रखना चाहिए। ये एक ही सीट अवेलेबल है computer science and computer science में एक ही यहाँ पर जो है सीट अवेलेबल है। उसके बाद यहाँ पर जो है सेकंड, यानी अलग-अलग सब्जेक्ट से अलग-अलग यहाँ पर दिया है। ये कंप्यूटर साइंस से ही नेक्स्ट यहाँ पर तीन सीट दिखा रहा है कंप्यूटर साइंस में। अगर ये आपका <clears throat> ये आपका फैकल्टी है और यहाँ से आप क्वालिफाई करते हो तो यहाँ पर और तीन सीट अवेलेबल है, यानी अगर यहाँ पर नहीं लगता है नंबर तो इधर भी आप यहाँ पर पीएचडी कर सकते हो। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पर टोटल कंप्यूटर साइंस के लिए चार सीट है। उसके बाद यहाँ पर जो है इमर्जिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पर अलग-अलग सब्जेक्ट दिए हैं और उनका क्वालिफिकेशन दिया है और सीट यहाँ पर दिया है। तो आप देख लीजिए आपका कौन सा सब्जेक्ट है, किन सब्जेक्ट से कितनी सीट अवेलेबल है। अगर हम पूरा यहाँ पर इसको रीड किया तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, तो बाकी चीज़ें भी हमको देखना है। तो ये पूरे 83 सब्जेक्ट से यहाँ पर जो है आपको आवेदन के लिए मांगा गया है। आपका कौन सा सब्जेक्ट से, किन सब्जेक्ट से आप क्वालिफाई किए हो वो पूरा देखकर डाटा आप यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हो। पूरे यहाँ पर 936 सीटें अवेलेबल है, तो बहुत सारी सीटें यहाँ पर और हर फील्ड से यहाँ पर अवेलेबल है सीटें। उसके बाद हम देखेंगे आप कहाँ से आपको जो है एप्लीकेशन जो है कहाँ से करना है। तो देखिए ये है उसका ऑफिशियल वेबसाइट एप्लीकेशन का। यहाँ पर राइट साइड में देखिए अप्लाई नाउ यहाँ पर दिखा रहा है और ऑलरेडी रजिस्टर, अगर आपने रजिस्टर किया है तो यहाँ पर से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और यहाँ पर जो है यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर ये 15 अक्टूबर यहाँ पर दिखा रहा है, बट हमने यहाँ पर जो है देखा तो का, आ, कितना है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एप्लीकेशन आप जो है एप्लीकेशन आप यहाँ पर 25 अक्टूबर तक आप यहाँ पर जो है एप्लीकेशन कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आप कर सकते हो। तो इस तरह से रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी यहाँ पर दिया है, 300 फ़ीस है और प्रोसेसिंग 700, तो टोटल फ़ीस इसका 1000 फ़ीस है। और एप्लीकेशन कहाँ से करना है मैंने आपको बताया, एप्लीकेशन आपको यहाँ से करना है। ये भी मैंने वो लिंक पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पर जो है ये लिंक है, इस पर आप क्लिक करोगे तो डायरेक्टली ये लिंक पर आप चले जाओगे और यहाँ से आपको जो है पीएचडी का एप्लीकेशन यहाँ से करना है। तो यहाँ से आप कर सकते हो। तो स्टूडेंट, आपको कोई भी डाउट हुआ, कोई भी आपको कन्फ्यूजन है तो मुझको आप कमेंट कीजिए, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। अगर वीडियो अच्छा अच्छा है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी जो भी यहाँ पर पीएचडी करना चाहता है उनके लिए भी ये शेयर कीजिए। और जो भी आपको दिक्कत है, जो भी आपको।